तो मैंने यहाँ आठ दस से केले ले लिया है और हमें मैंने इसे दो तीन पानी अच्छे तरीके से वाश कर लिया है। अब हम इसको छील लेंगे। तो बारी बारी से सभी को छील लेंगे हम चक्कू की मदद से। तो मैंने यहाँ बारी बारी से सभी को छील लिया है और छील कर अब हम यहाँ कट कर लेंगे। तो बारी बारी से सभी केलों को हम अच्छे तरीके से कट कर लेंगे। तो यहाँ मेरा सारा केला अच्छे तरीके से कट हो चुका है। तो अब हम कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में और मैंने यहाँ लहसुन भी कूट लिया है और कढ़ा, कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है तो हम इसमें तेल डाल देंगे। और तड़के के लिए हम यहाँ पे जीरा ऐड करेंगे। और फिर मैंने इसमें थोड़ा सा सरसों भी ऐड किया हुआ है। सरसों से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। लास्ट में मैंने सूखा मिर्च ऐड कर दिया है। और ये अदरक और लहसुन का पेस्ट है थोड़ा सा। और हम इसी को फिर अच्छे तरीके से चला लेंगे। चलाने के बाद हम फिर क्या करेंगे, इसी में केले को फ्राई कर लेंगे। इसे टेस्ट अच्छा आता है। तो मैंने यहाँ केले केले को अच्छी तरीके से फ्राई तड़कने के बाद यहाँ मैंने डाल दिया है केले को। अब इसे अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट तक इसको ब्राउन कलर का भून भून लेंगे और भून चुका है ये। तो हम सारे को अच्छे तरीके से प्लेट में निकाल लिया है मैंने यहाँ पे। अब उसी कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल और ऐड करेंगे और तड़के में मैं यहाँ से जीरा ऐड कर रही हूँ। तो जीरा यहाँ मैंने डाल दिया है अच्छे तरीके से और फिर इसमें मिर्च ऐड कर लेंगे और प्याज ऐड कर दिया मैंने। अब एक बड़ा कटा हुआ मैं टमाटर और एक बड़ा कटा हुआ प्याज मैंने लिया हुआ था। अब इसी को अच्छे तरीके से चला के टमाटर भी उसी में ऐड कर देंगे और अब इसे भी अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल देंगे सॉफ्ट होने के लिए। तो मैंने यहाँ नमक का थोड़ा सा यूज़ कर लिया है और इसी को फिर हमने पका लिया है। अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। तो हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करके और इसे भी अच्छी तरीके से चला लेंगे और सारे मसाले को ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ धनिया पाउडर डाल दिया है। अब हल्दी पाउडर डाल लिया है मैंने। गोल मिर्च और जीरा पाउडर भी मैंने यहाँ डाल लिया हुआ है। और लास्ट में मैं यहाँ पे थोड़ा सा कस्तूरी मेथी डाल दिया है मैंने। और सभी को अच्छे तरीके से चला लेंगे और पकने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पक चुका है, देख सकते हैं मेरा अच्छे तरीके से मसाला। तो इसी में केले को भी मिक्स करके अच्छे तरीके से इसे भी पका लेंगे। तो इसे भी मैंने मिक्स कर लिया और मेरा पक के तैयार हो गया है। लास्ट में मैं इसे अच्छे तरीके से पकने के बाद हम यहाँ पानी ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पानी ऐड कर दिया है। देखिए कलर कितना अच्छा है। मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से मसालों को भून लिया था और इसे भी पकने के लिए छोड़ देंगे। तो कवर कर दिया मैंने। और ये इसमें लास्ट में मैं गरम मसाला ऐड कर रही हूँ और लास्ट में मैं यहाँ एवरेस्ट का गरम मसाला भी ऐड कर रही हूँ। इसे टेस्ट अच्छा आता है। तो इसे भी हम पकने के लिए छोड़ दिया था और ये बेल लीजिए, बिल्कुल अच्छे तरीके से पक चुका है हमारा केला के सब्ज़ी। आप देख सकते हैं ये पूरी अच्छे तरीके से सीज चुका है। तो इसे थोड़ा चला लें और फिर इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे और गैस को मैंने यहाँ बंद कर दिया है। अब गर्मा गर्म लीजिए, इसको सर्व कीजिए, रोटी चावल के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी बना हुआ है और कलर भी बहुत अच्छा है, यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बना है, आप देख सकते हैं। और मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर अच्छा लगा thank you so much friends.